हलो माई नेम इस किसनेपाल आप देख रहें कि एपाल कोचिंग कलाज जो भी विद्यार थी सीजी टेट की एकजाम दिलाने वाले हैं उन्हें ये वीडियो जरू देखना चाहिए आज हम बात करेंगे सीजी टेट के जो हिंदी का हिंदी सब्जेक्ट है उसके अंतरगत पुछे जाने वाले जो सिलेबस के धार पर हम पढ़ेंगे ठीक अक्षर देखेंगे, सुर देखेंगे, बिंजन देखेंगे, अनु सुर और अनु नासिक ध्वनी लिंग वचन बस आज की वीडियो में बस इतना ही हम लोग कवर करेंगे तो चलो आगे बढ़ देएं ठीक अक्षर क्या होता है, तो अक्षर जानते हैं, ध्वनी की संगठित, इकाई को हम अक्षर करते हैं, यानि कि जो हम कुछ भी सब्दे बोलते हैं, उनके सबसे इकाई बोल सकते हैं, यूनिट होता है अक्षर, अक्षर से बनके ही सब्दे बनता है, सब्दे से वाक्या ठीक, तो और दिर्गे आते हैं, हाज से मतलब छोटा होता है, जो चार परकार के वड़ होते हैं, और दिर्गे मतलब जो बड़ा होता है, आप यह साथ परकार के होते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, और बेंजन की बात करें, तो बेंजन में कुल पांच परकार के हो जाते हैं, ज इसमें वेंजण आगद वेंजण सनीयुक्ति पनेंद हैं झैसे कि इस परषेंजेट है तो बस इसमें थोडा थोडा थोड़ा साही वह इस आप इससे पढ़ा भी होगे अनतर स्वार के अंतर्कटट कोन कौन से आते हैं चार परकार के वड़ाद से या अगत्त इसके अंतर के दो परकार के वड़ाते हैं जिसे जाभा है अब देख लेते हैं इसी के अंतर गताता है इसले बस में है अनुस्वर और अनुस्वर क्या होता है और अनुस्वर क्या होता है और अनुस्वर एक बिंदी होता है और अनुस्वर क्या होता है बंजन का मात्रा रूप है इसमें बोलते समय जो वायू है यानि हवा है वो नाग से बाहर निकल दाए जैसे कि हंस, घंटी, चंपा, संका आप इसे उचारट करके आप भी एसास कर सकते हैं ठीक अब देख लेते हैं लिंग, अब लिंग की बाद करते हैं ठीक तो लिंग को देख लेते हैं तो लिंग क्या होती है जिन संग्या के सब्दों से हमें जाती का बहुत कराता है उसे लिंग का बहुत देख लेते हैं लिंग के हिंदी में मुख्य रूप से फूलिंग और इस्ट जाति का पता चलता है और इस स्रिय जाति का पता चलता है जिससे पूलिंग के अंदर का दाते है जैसे पिताई राजा घोड़ा т.बंदर हंस बकरी लड़क ठीक और इसके अपवाद कुछ पक्षी फरवरी एवरेस्ट मोतिया दिल्ली आप लोग को बतातेता हूं इस्तिलिंग और पूलिंग का जो रूल है वह फिट नहीं बैढ़ता है क्योंकि कुछ ऐसे सब्दे हैं जो लगता इस्तिलिंग है पर फूलिंग होते हैं और चलो आगे इसको अधार से दिखाता हूं जैसे पक्षी जो है न इस्तिलिंग जैसे लगता है पर फूलिंग है और कुछ जैसे सब्दे होता है जैसे सरीर का अंग सरीर के अंग में इस्तिलिंग और पूलिंग दोनों परकार के पाए जाते हैं तो हम लोग इसे डिफाइंड करने में थोड़ा मुस्किल होता है कि प्रवत के नाम puling होते हैं जैसे हिमालय परवत के नाम puling होते हैं मैं बलरा हूँ इसका है मतलब नहीं कि सारे के सारे प्रवत का नाम ही puling हो यह बहुत ही rare case में ऐसा होता है तो इस नाम को խी पढड़ना बहुत जरूरी है और याद रखना ठीक हिमाले विंद्याचल सत्पूड़ा एवरेस्टे एसब जो कैलास हैं इन सब को देख लेना अगर मैं बोलने लगा तो वीडियो बहुत लंब हो जाएगा ठीक दिनों के नाम पूलिंग होते हैं सुमार, मंगल और बुध्वार, सुक्रुवार, सनिवार, रविवार एश सब कया होते हैं दिन के नाम पूलिंग होते हैं देश के नाम पूलिंग होते हैं जैसे भाराट, चीन, ईराग, जपान, अमेरिग, पाकिस्तान, उत्तर, परदेश, हिमाचल, ठीक, 36, गड़, मध्य, पर्देस बोल सकते हैं दातू के नाम भी पूलिंग होते हैं सोना तामबा पीतल लोहा चांदी पारा कि न चोट्रों के नाम पूलिंग होते हैं नौष्ठ्रे के अंदर क्यान कौन से नौष्ठ्रे न एक बात जरूरी होता है जैसे सूरे चंद्रे राहू अकास सनी बुद्ध ब्रेहस पती मंगल सुक्र आदी महिने के नाम पुलिंग होते हैं फलवरी मार्चे चैत असाड फागुन आदी द्रव के नाम पुलिंग होते हैं जैसे द्रव्वे मतलब द्रव जानते हैं पानी तेल पिट् हिंद महासागर प्रसांत महासागर अरब महासागर आगे देखते हैं 11 मैं के नाम प्लिंग होथे हैं जिससे घनटा पलszychड मिन přेवादी के अकशारों के नाम पूर्म महादी होथे हैं यानिकी पूलिंग होते हैं जैसे बालक, गीदर, कावा, कवी, सादू, खटमल, भेडिया, खरगोष, चीता, मच्छड, पक्ची, जैसे कि हम लोग खरगोष का इस्तिलिंग नहीं बना सकते हैं, नहीं चीता का बना सकते हैं, चीता का चीती थोड़े बनेंगे नहीं, मच्छ बारी और बेडावल वस्तु जो पूलिंग होता है, जैसे जूता, रस्सा, पहाड, लोटा, रतनों के नाम भी पूलिंग होते हैं, नीलम, पुकराज, मूंगा, फूलों के नाम पूलिंग होते हैं, गेंदा, मोती, कमल, गुलाब, दीप के नाम पूलिंग होते हैं, अनब हाथ, पैर, गला, अंगूठा, कान, सिर, मुह, घुटना, फिर्दाय, दात, मस्तग, और जैसे कि आँख हो गए, ठोट हो गए, उंगली हो गए, इस लिंग के अंतर गजाते हैं, ठीक, जिसे दान, खाना, वाला, से खत्मे होने वाले सब्दे हमेशा पुलिंग होते हैं, हमे पुलिंग होते हैं, हकरांत, संघ्या की पुलिंग होते हैं, जैसे गुसा, चरस्मा, पैसा, छाता, आधी, इसे मैं आगे देखते हैं, इस लिंग क्या होता है, तो जिन संघ्या सब्दे से इस्तरी जाती का हमें पता चलता है, इस लिंग होते हैं, जैसे कि हंसनी, लड़क आ हिख एस इस बोड़ा कुटिया बंदरिया खुर्सी को पतीनन्दी ठीक यह तो हुता है इस दिंगे अंदर गाते हैं और इस लिए कुछ अपवाद हैं सभा कक्षा जैसे कि कि हम लोग देखे थे जो भीड़ वाला चीज होता है वो क्या होता है ? पुलिंग होता है पर कुछीज जो भीड़ होता है वह स्थिलिंग में आता है जैसे सभा व् jullie ठी, कक्षा संतान त्रथम तीथी, छाया, खतास, मिठास आदी इस्तिलिंग प्रत्या देख लेते हैं जब पूलिंग सब्दे को इस्तिलिंग बनाया जाता है तब प्रत्या के सब्दे को जोड़ा जाता है जिन्हें इस्तिलिंग प्रत्या काते हैं इस्तिलिंग प्रत्या जैसे कि हम बड़े वाला इजोड़ देते हैं जैसे बड़ देंगे किसमें ? पुलिंग में ट्रॉटजम गख ये सब्सक्राइं पंडित में पंंटतायच छष देंगे या जोड़ देने से सब्सक्राइज़ इतिा पर बेटिया, लोटा में लूटिया, ठिक, इसलिंग के भहचान देख लेते हैं, जिन संग्या सब्दों के पीछे, खा, टा, वट, हट, अनि, आधी, आए, सभी इसलिंग होते हैं, जिसे, कड़वाहट, आहट, बनावट, सजावट, जंजट, आहट, ठिक, आगे देख लेत होते हैं, अनू, स्वरांत, इकरांत, पूकरांत, तकरांत, सकरांत, आधी, संग्याएं, आती है, इसलिंग होते हैं, जैसे, रोटी, टोपी, नंदी, चिट्टी, उदासी, रात, बात, ठिक, आगे देख लेते हैं, भासा बोलने तथा लीपी के नाम इसलिंग होते हैं, ज के नाम इस्तिलिंग होते हैं गंगा यमना गुदावरी सरसती रवी इनके पूलिंग नहीं होते हैं इस बात को ध्यान देना ठीक इनके पूलिंग नहीं होते हैं ना इनके पूलिंग होते हैं तारिक अवर्तिति के नाम इस्तिलिंग होते हैं जे पहले दूसरी प्रति, प्रतिपादन, पुर्णिमा, प्रित्वी, अमावास, एका दसी, चतूरत, प्रतम, आदी, नव नप छत्रों के नाम इस्तिलिंग आते हैं, अस्विनी, भरडिये, रोडिये, रेवती, मिरिक, सी, चित्र, ठीक, नव सत्रे की बात हम लोग किसमें किया थे, जैसा ही, नहीं, इस्तिलिंग जैसा ही हमें एसास कराता है, अब देखते हैं, हमेशा इस्तिलिंग रहने वाले संग्या, जो हमेशा इस्तिलिंग होते हैं, के फूलिंग बन ही नहीं सकते, जिसे मक्खी के फूलिंग नहीं बनते हैं, मक्खा थोड़ी हो जाएगा, कोईल का मचली का मचलानी होने वाला ठीक तितली का मैने का एह हमेशा इस्तिलिंग ही होते हैं भले ही वो पुरुष के उना हो समू वाचक संग्या इस्तिलिंग होते हैं जैसे भीड, कमेटी, सेना, सभा, कक्छा, आदी प्राडी वाचक संग्या स्टिलिंग होते हैं धाय संतान सौतान ठीक पुस्तकों के नाम स्टिलिंग होते हैं कुरान रमायड गीता राम चरित बाइबल महा भारत अहारों के नाम स्टिलिंग होते हैं जैसे सबजी दाल कचवड़ी पूरी रोटी पकोड़ा और शरीर के अंग के नाम इस्टिलिंग होते हैं पुलिंग जो होते हैं हमने पुलिंग की बात कर लिया है अब इस्टिलिंग की बात कर लेते हैं आख नाव जीग जीब पलक उंगली ठोड़ी अक्सर एक्जामनर उस जगह से प्रस्ने पूछता है जो दोनों में लगभग से सेम होते हैं जैसे शरीटेंद दोनों जगह से आता है इस्तिलिंग पूलिंग से तो इसे जगह में फ़साने का कि कि आगे देख लेते हैं अनुभास्रे और वस्त्रों ये नाम स्तिलिंग कया होते हैं जैसे स्थाडी चनल्वाद रॉंग hard धोति भी स्ट्लिंग होते हैं भले इस उप्रुष पहेंदे हैं। पर धोती स्ट्लिंग кミाय कि पगड़ी को कर मारा चूड़ी बेनीं तो सब इसलिंग है इसमार मसालो के नाम भी इसमें होते हैं दाल चीनी लाॉं घल्दी मिरच धनिया इलाची जो भी हम मसाल डालते हैं, खाते-पीते हैं, सब क्या है स्थिलिंग हता है? रासी के नाम स्थिलिंग होते हैं जिसे कुम्मीन, तुला, हिंस, मेζ, कैयर, मिथुन, जो भी रासी है सब इस्थिलिंग के अंतर गाद आते हैं इसे में आगे देख लेते हैं वचन, वचन क्या होता है तो सब्दों के संख्या, संख्या वाचक रूपों को वचन कहते हैं जो सब्दों में संख्या वाचक रूपों को वचन कहते हैं जो उसके एक या एक से अधिक होने का बहुत कराता है जैसे एक है दो है तीन है कितना है नहीं संस्कृत में तीन प्रकार के वचन होते हैं एक वचन दूई वचन बहुचन पर हिंदी में सिर्फ दो होते हैं होते हैं एक वचन बहुचन एक वचन क्या होता है सब्दे के जिस रूप में संख्या के एक होने का बोद कराता है सिर्फ एक होने का जिसे लड़का यहां पर अकेला है तो एक वचन है यहां लड़के हैं यानि दो होने का हमें दो से ज़्यादा होने का बोद करा रहा है तो यह क्या होता है बहु अचन के अंतर के दाता है आज के लिए हमारे सेशन बस इतना ही रहन देते हैं टिक लाइक सब्क्राइब शेयर करो थांक्यू